हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको एक्सपेंड करने वाला फर्स्ट एर विकॉम सेमेस्टर टू मार्केटिंग संचालन न मूल तत्वो जिसे इंग्लिज में हम कहते हैं फॉंडमेंटल ओप मार्केटिंग मैनेजमेंट की इंपोरेंट थेयरी जिसके द्वार आप एक्जाम में मैक्सिमम मार्केटिंग न अर्थ आने लक्षन इंग्लिज में कहते हैं मेनिंग एंड कैरेक्टर हमारा लेक्षर हिंदी इंग्लिज गुजरती सभी लोगी काफी हैलफुल और प्रेजेंट टाइम में मेरे पास गुजरती मीडियम की भूग है आप इंग्लिज में भी सैम यही कोर्षन नमबर मिलेंगा आप वहाँ से जाके चेकाउट करना या पर मैं यहाँ भी एक्सपेइन करूँगा तो भी आप समझ जाएंगे पहला कोर्षन रेडि करना है अर्थ आने लक्षन मेनिंग एंड कारेक्टर्स और उसके अब आपको रेडिंग कर रहा है marketing कारच यहेत तो जैसे में इंग्लिज में कहेंगे scope of marketing या उसकी वाद आपको question number 5 ready करना है marketing mixed English में भी same to same यही लिखा होगा सिंग मिस्ल की जगा पर mix word लिखा होगा और उसकी बाद importance of marketing यानि कि marketing इसके सामने में 100% लिखता हूँ विकोज वेरी वेरी मोस्ट आइम्पी कोशन आई होप आप समझ गए हमें उनित नमबर वन और उनित नमबर वन की चैप्टर नमबर वन से कौन कौन से कोशन रेडी करने चाहिए चलती उनित नमबर वन मार्केटिंग की क्या सिच़ीعتए ये कोशन आप को रेडी करना और उससे पहले मेरा आप लोग की मैसेंज हैं प्रजेन टैम में इंडिया कंट्री की क्या सिच्चूशन इप सभी लोग जानती तो मेरा आप लोग को पुर्तिक मैसेज है, टाइम टू टाइम हैंड वोस कीजी और सभी लोग को अवेर करते रहें कि कोई भी क्राउड में ना रहें, सभी को घर पे रहना है और आशानी से पढ़ाई करना है, ओनलाइन का फाइदा लिजिए और अगर आप लेक्चर पहली बार आएं तो लेक्चर को लाइक, सेयर और अपने सभी फ्रेंज की वीच में सेयर कीजिसे, सभी के एक्जाम में मैक्सिम मार्क्स आ सके और सभी को वैन सभी कोशन और उसके वाद आपको रिडी करना है, ब्रांडिंग महत्व यानि की इंपोर्टेंस ऑफ ब्रांडिंग क्या होती आई होप आप सभी लोग जानते, जैसे कि हम लोग पाल लेजी खाते ना, पाल लेजी में छोटा बच्चा आता है, पाल लेजी खाते हुए, इ जैसे कि OD कार के अंदर आपने चार सेंबोल देखे होंगे, वो OD जो है उसकी ब्रांडिंग करता, that means चार चार वंगरी वाला गाना आपने सुनाओगा, because it is ब्रांडिंग, right, उसके ब्रांडिंग महत्व ने मर्या था, that means importance and limitation, it is also very most timely question, unit number 2, chapter number 1, चलते, unit number 2 के, chapter number 2 के पास, कीमत निर्धारण, यहाँ पे आप कौन से question ready करने चाहिए, यहाँ पे आपको ready करना चाहिए, कीमत निर्धारण ने अशर करता परियोलो, आई होब आप समझ गये होंगे, English में लिखा होगा, effect pricing, right, और उसकी बाद चलते, unit number 2 के chapter number 3, the most timely question, इसके अंदर पहले से बता देता होगा, advertisements की importance और disadvantage, यहाँ लिमिटेशन भी कह सकते, बैड़ी, IMP question महत बने, फाइदा, महत तु लिखाओ, फाइदा लिखाओ, इम्पोटेंस लिखाओ, युजिस लिखाओ, सभी की meaning same रहेगी, right, limitation लिखाओ, और गैर फाइदा लिखाओ, या फिर मर्यादा लिखाओ, सभ चैप्टा नमबर वन, ग्राहक बरतन, इसमें से में कौन कॉशन ready करने चाहिए, second number question आपको ready करना चाहिए, ग्राहक बरतन ने अशर करता परिवलो, and second one आपको ready करना चाहिए, ग्राहक बरतन तवक का, जिसे इंग्लिस में कहेंगे, process, very most IMP question, दोनों question आपको अच्छी तरी किसे ready करना है, unit number 3 का chapter number 1, चलते है unit number 3 के chapter number 2, जिसे हम कहते हैं, वजार विवाजन, यहाँ पर हमें कौन कौन से question ready करना चाहिए, इसमें आपको सिब एक ही question ready करने के लिए कहूँगा, वजार विवाजन ना फायदा यानि की importance, यानि की, इंग्लिस में importance भी कहते हैं, इसे हम advantage लिखाओ, तो भी चलेगा, गुजराती में, फायदा लिखाओ, महत लिखाओ, दोनों की meaning से हमें, और एक बार इसका आपको अर्थ है, यानि की meaning भी अच्छी तरीके से read कर लेना, आई वोप आप शमज गए हैं, चलते हैं next unit के पास, और आच चुक है हमारे पास unit number 4, बजा संसोधनी प्रिया, यानि की इंग्लिस में कहेंगे, मार्केटिंग रिसर्च का प्रोसेस, राइट, उसके राद बजा संसोधनी महत और फायदा, आई हूप आप समझ के importance लिखा होगा, advantage लिखा होगा, महत और फायदा दोनों की meaning सेहम रहेगी, और उसके राद एक को कोशन में आपको read करने के लिए दूँगा, मालिक और क्लाइंट मार्टे नैटिकता नहीं की, इंग्लिस में लिखा होगा, ethics लिखा होगा, honor लिखा होगा, client लिखा होगा, मालिक और क्लाइंट मार्टे नैटिकता, आई होप आप समझ गया हमें, MM यानि की marketing management में कौन कौन स कोशन रेडी करने चाहिए, जिससे आप exam में maximum marks ला सकते हैं, मिलते हैं next lecture में सभी से, thank you very much